ये माइ ब्यूटिफुल फ्रेंड्स होप आप लोग अच्छे होंगे आज हम लोग बनाने जा रहे हैं पालक कॉर्ण तो उसके लिए हम लोग पालक उबाल ले रहे हैं सबसे पहले ये आधा केजी पालक है फ्रेंड्स इसे देखे हमने सिर्फ पत्ते लिये हैं इसके और इस स्मॉल साइज के हैं दस से पंद्र लसुन की कलियां हैं और अद्रखे की इंच है फ्रेंड्स दो हरी मिर्चे हैं ये सारी चीजों को हमने चौप कर लेना है अच्छे से ये देखे चौप हो रहे हैं ये सारी चीजे चौप हो रही हैं तो हेलो मैं ब्यूटिफुल बिहारी वेंजन यह देखे टमाटर भी हमने काट लिया है यह बहुत ही हेल्दी होती है फ्रेंड्स इसके अंदर बहुत आयरन होता है पालक के अंदर और इंडियन लेडीज को खास करके जरूर ही पालक अपने डाइट में शामिल करना चाहिए यह देखे पालक को हमने पीस लिए है इसमें बहुत ही आयरन होता है प्रेंट्स और साथ में कॉर्ण भी है ये भी एक हल्दी चीज है कॉर्ण भी तो देखिए कड़ाही में तेल लेके उसमें हम लोग सरसों डाले हैं और साथ में हींग थोड़ी सी और कटी हुई लसून अद्रक मिर्च सारी चीज सारी हम लोग डाल ले रहे हैं यह अच्छे से फ्राई हो चुका है अब हम लोग इसमें प्यास डाल दिया है फ्रेंट्स यह देखिए प्यास को भी अच्छे से भुन लेना है यह बहुत ही इजी रेसिपी है फ्रेंट्स बहुत ही मेहनत कुछ है ही नहीं इसमें बहुत जल्दी बन जाती है और बहुत ही टेस्टी और बहुत हिल्धी होती है तो यह देखे कॉण भी हमने मिला दिया है और साथ में हम लोग टमाटर डाल दे रहे हैं दोनों चीजे अच्छे से मिल जाएं, मिक्स हो जाएं तो यहाँ पे हम लोग आधी चमच हल्दी एक चमच होमेड मसाला है और एक चमच हमने नमक डाला है आप अपने स्वादा नुसार डाल लीजिए तो ये देखिए और इसके साथ हम लोग जो ग्राइंड करके पालक रखे थे वो पालक हमने इसमें डाल दिया है तो आज हम ये जो रेसिपी बना रहे हैं फ लास्ट में यह बहुत ही टेस्टी बनके तयार होती है फ्रेंड जरूर ट्राइब कीजिएगा लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिएगा फ्रेंड्स होप आपको ये रेसिपी पसंद आई है तो ये देखिए आज हमारी ब्रिक्फस्ट की थाली में सैलड है करेली की भुज